नमस्कार दोस्तों आप सब्सक्राइब के स्वागते कंप्यूटर ग्यान के इंदर चैनल में और इस चैनल के माध्यम से लगातार हम आपको माखलाल यूनिवर्सिटी के अंतरकत होने वाले कूर्स डीसिये और पीजी डीसिये के विभिन सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट प जो भी नए वीडियो आपको आपके लिए इंपॉर्टेंट प्रश्न जो दिसंबर 2023 में अभी प्रिक्ष होने वाली उससे संबंदित कोई भी नई अपडेट अगर हमरे चैनल पे आती है तो वो वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके आज के वीडियो में बात करने वाले है DCA Second Sam के अंतरकत आने वाले सब्जेक्ट DTP याने की Desk Top Publishing सब्जेक्ट के Most Important Question के बारे में जो की आपको अभी दिसंबर 2023 के एक्जाम में देखने को मिल सकते हैं देखे यूनिट वाइस यहां पर हम बात करेंगे यूनिट फर्ष्ट के तीन मुख्य प्रश्न जो आपको जालते हैं तीन या चार प्रश्न जो आपके लिए बहुत important है जो परिक्चा में आपको मुख्य रूप से तयार करके जाना ही जाना है यदि आपके बल इन प्रश्नों को भी तयार करके जाते हैं तो भी आपको ये प्रश्न परिक्चा में देखने को मिलेंगे और इनके answer आप लिखकर पास तो जरूर हो जाएंगे लेकिन आपको तयार पूरा subject करना है ये most important प्रश्न होते हैं जो पिछले कई सालों से लगातार बार बार पूछे जा रहे हैं उसके अधार पर ही इन प्रश्नों को निकाला जाता है ठीक है तो unit 1 में जो सबसे पहला प्रश्न आत इसी package subject वहाँ पर आपने word excel powerpoint चलाया हुआ है तो वहाँ पर MS word के इस्तमाल करना आपने से कहोगा तो इसको बोले जाते word processor तो यहाँ पर आपको अंतर बताने कि word processor में और publication software क्या होते है जैसे कि page maker हो गया फोटोसाप हो गया कूरल ड्रा हो गया ये publication software होते हैं तो इस उनों में अंतर बताने कि word processor में और publication software के बीच में क्या अंतर होता है दूसरा प्रशन है विबिन्य प्रकार की printing टकनीक को समझाए बहुत important प्रशन है printing टकनीक खास करके printing टकनीक में अगर आप पढ़ेंगे तो आपको एक offset printing टकनीक मिलेगी वो most important question है offset printing टकनीक जो है printing के प् बहुत सारी printing technique होती है ग्रेवरे printing होती है screen printing होती है laser printing होती है वो उन सभी के बारे में detail में आपको पढ़ना है और उन सभी से संबंदित जानकारी आपको इस प्रशनिक अंतरगत देनी है तीसरा जो important प्रशन है वो है desktop publishing क्या होती है desktop publishing याने कि DTP होता क्या actually मैं उसका basic concept क्य होता वो आपको यहां पर इस प्रशनिक अंतरगत समझा रहा है अब question number unit number 2 की तरह बढ़ते है unit number 2 में मुख की रूप से page maker से संबंदित प्रशन आपको मिलेंगे unit number 2 और 3 page maker से संबंदित है unit number 4 और 5 Photoshop से संबंदित है क्योंकि मुख की रूप से DTP जो subject है इसमें आपको दो आपके software के बारे में जानकर दी गई है पहला page maker आपको clear समझाना है दूसरा Photoshop आपको समझाना है तो unit 1 के अंतरगत basic concept पूरा आ गया भाई printing तकनीक क्या होती है कौन कौन से printing होती है DTP क्या होता है publication software क्या होता है थोड़ा सा basic उसके बारे में अपने पढ़ा unit second और third में अपन page maker में attribute setting को समझाईए attribute से संबंदित साभी सारी चीज आपको वहाँ पर समझानी क्या क्या होते हैं page maker में tools इस प्रश्णों को बहुत अच्छे से तैयार करके जाईएगा tools से संबंदित प्रश्णों Photoshop में भी पूछा जाता है page maker में भी पूछा जाता है अब या तो tools वाला question इस प्रकार से आपको देखने को मिलेगा कि भी या पूरे tools से समझा दू है ना विबिन प्रकार के tools को उसको diagram के साहिद समझा दो एक इस प्रकार से दिखेगा या पिर जैसे ये short notes लिखा है short notes में भी आपको देखेगा कि भी ये toolbox को समझाओ page orientation समझाओ importing text को समझाओ कैसे import करते है auto flow क्या होता उसको समझाओ तो short notes में भी आपको ये प्रशन देखने को मिल सकते है short notes मतलम tipidly को में भी ये प्रशन आपको देखने को मिल सकते है तो page maker में आपको unit second से मुख की रूप से इसका थोड़ा था basic पढ़ना है कि page maker software क्या होता है उसके कौन-कौन से tools होते है और इसके अंतरगत ये क्या-क्या चीज़े आती है छोटी-छोटी से वो आपको समझनी होगी unit third में page maker के अंतरगत master page का वर्णन करो master page क्या होता है master page एक basic अपने इसको पढ़ा हुआ है किस चीज़ में अगर आपको याद होगा तो power point में भी आपने master page का concept पढ़ा था power point में master page का concept क्या होता है कि कोई एक ऐसा page जिसमें जो भी आप update करोगे वो आपके बनाये गए creation के सारे pages में उसका update दिखाई दिने लगेगा इसी प्रकार से master page यहाँ पर भी काम होता है कि अगर मालो कोई चीज़ अपने master page में लिख दिये तो वो बाकी सारे pages में automatic दिखाई देने लगती जैसे header footer का काम होता है में स्वर्ड में वैसे ही master page का काम यहाँ पर होता है तो add up page maker में master page का वर्डन करना है इसके अलावा unit 3rd से explain करना है story editor क्या होता है header footer क्या होता है print setup क्या होता है bullets क्या होती है column balancing क्या होता है ठीक है यह कुछ टिपड़ी वाला question है इसको जरूर नोट डाउन कर लीजे page maker में एक विग्यापन किस तरह बना जाता है उसकी process आपको बताना है कि भाई कितना gap लिया जाता है दो page के बीच में दो columns के बीच में कितना gap होता है कितना आपको margin रखना होता है इससे संबंदित आपको जानकर यहाँ पर देनी होगी ठीक है तो unit third में कुल में लाकर page maker आपका unit second और third में इस प्रकार से इससे पूछा जाती है unit fourth के अगर बात करें most दो important question अगर मैं बात करूँ तो एक तो vector image राश्टर image रट के जाना क्या होती है क्या अंतर होता है दोनों में क्या similarities होती है vector image और राश्टर image यह प्रस्णी जो है most important है पहला दूसरा जो unit fifth में आपको देखना को मिलेगा tools के बारे में ठीक है photosops related unit fourth और fifth दोनों photosops related है चाहे unit fourth की बात करो चाहे फिफ्थ की बात करो लेकिन इन दोनों में most important question एक तो tools वाला हो गए गभी यह tools कौन कौन से होते है दूसरा vector image राश्टर image color mode और module और color module क्या होते है इसको भी अच्छे सत्यार करना है इसके लावा graphic file format कौन कौन से होती है like jpg आपने देखा image होती है jpg होती है png होती है bmp होती है यह सब क्या गलाती है file format होते है तो विबिन निप गार के graphic file format कौन कौन से होते है इसको तियार कर लीजेगा इसके बाद यहाँ पर explain करना है filter क्या होता है layer क्या होता है PhD फाइल क्या होती है pallets क्या होते है यह 4 short notes से आपर दियेगा इनको जरूर तियार कर लीजेगा तो यहाँ पर कुल में लाकेट जो DTP subject है desktop publishing इसके first unit में आपको basic basic जानकारी देनी है second और third में page maker के बारे में पढ़ना है fourth और fifth में photoshop के बारे में जानकार देनी है तो यह होगे आपका DTP subject इसी प्रकार से अब अगले वीडियो में हम आपको उताएंगे internet से संबंदी जो most important प्रश्ण है उनके बारे में तो चैनल पर अगर नए है और अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया है चैनल को subscribe जरूर कर लिजेगा वीडियो को एक like जरूर दीजेगा मिलते हैं अगले वीडियो में